ब्रेक तो बाद इट वारी फिर बहुत-बहुत स्वागत ते गल्बात उसे तरह ही जारी रख देयां पर गल्बात लई हुन साधे नमे महमान जुड़े ने सब तो पहला था हरपीज सिंग जी रंदावा जो रे टेलरी तो जुड़े ने हरनियाग लाटी जी टुरांटो त ते प्रबंदर सेंग जी टुरांटो तो थोड़ा सारे आंदा ही बहुत-बहुत स्वाड़त जी तैंक जी गल्बात पठ दिया खबरांदे बिच इट पठ दी खबर बाल करांगे जिरी के हुन हिंदोस्तान तो आ रही है कॉमन बेल्ट ता जो ना लिया जावे तो कॉमन सारे कॉमन बेल्ट कांट्रीज दी पार्टी स्वेशन बहुत ज्रूरी है हर नहाजी सानों दसनगे कि कॉमन बेल्ट ते रिगार्ड केड़ी खबर आ रही है जी बिलकुल मिनू लगदा है द्विंदर जी की पाकिस्तान दे पारत दे जिड़े विवादा दे जिड़ा सिल कर रहे हां कॉमन बेल्टी जीड़े पार्लेमेंटरी कांट्रेंस है ओ तीस स्टमबर तो अठ अक्तूबर विच हो जा रही है हर साल अम दबके इस साल जीड़ी एक कांट्रेंस हो जारी है इस विच जिनने भी कंट्रीज शामिल होंगे उच्छे पारत दे नाल जी अनके य जम्मु एन कश्मीर नो एक टेरिटरी नहीं मन दे अर्थे वो उस ती जीड़ी असेंबली है उसनो बड़ कुल कुल कंसिडर नहीं कर दे इसले ओ अपनी इस पार्लेमेंटी कांट्रेंस जो उनना दे देश चे साल करवाई जा रहे है उस चे उनना नो शामिल नहीं करेंग इस पार्लेमेंटी कांट्रेंस विच आते ये पहली वार होएगा कि जत्तों कॉमनवेल्ट पार्लेमेंटी कांट्रेंस शुरू हुए हन कि पाकिस्तान ने जी एनके नो लेके इनना वड़ा विवात खड़ा कीता है हाला कि गौर करनवाली एक गल है कि पिछले वार जदे क कांट्रेंस करवाई गयी थी दो हजार साथ विच जिरा जम्मू और किश्मीर जो सी वह शामिल कीता गया सी तो हुन सवाल एक खड़े हो रहे हन कि आखिर क्यों दो हजार पंद्रांदी इस कांट्रेंस विच पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर तो अपना मूह मोडंता फैसल जाले आए जैस मेलन दी गल्किती जावे तस मेलन क्राफी समय तो चल रहे है इस बार सिरफ इक डिफरेंस एह है कि पाकिस्तान इसे होस्ट कंट्री पाकिस्तान ओस मेलन नो होस्ट कर रहे है परमिंदर सिंग जी तो तो पुछना चाहूंगा कि कॉमन बैल्ट ती जड़ी जैस मेलन दी पालिसीज ने होतां डिफरेंट ने पर की इट होस्ट कंट्री नो होस्ट पालिसीज सिरफ होस्ट करम देली बदल देनिया चाही दिया ने दिविंदर जी एक बहुत वड़ा सा बाल बन दा है जे पाकिस्तान अपने अपनों अलग रखना चाहरे आया थे आई थे आई थिंक कॉमन मेल तो अलग होन दे या अपने रूल्स होर बदल के तुसी जड़ी पहला तो हुंदा आया है ओस सर्फ एस का के तुसी रूल ने पदल साकते क्योंकि तुसी निमान दे जड़े रूल्स है गिया या जड़ी पहला पॉलिसी बढ़िया होई है और अलडी एक स्टेंडर बढ़िया होया है कि हांजी आहा जड़े देश हैगा है यही जड़े स्टेट्स हैगिया है उन्हादे जड़े पार्लिमेंट या उन्हादे रेप्रेजेंटेटेव नू हमेशें बुलाया जांदारेया या ते होण भी पाकिस्तानू चाहिदा आया कि ओफो प्रॉपर तरीकेनाल जे अन्ड के डे वी जड़े रेप्रेजेंडिटेटेव है कि उन्हादे बुलाओन ते प्रॉपर एक सद्दा देन है क्य पाकिस्तान वोला रवया है, बहुत ही कह सकते हैं कि इसनों असेप्ट नहीं किता जा सकता। जो जो रिपरिजन्टेशन दी गल्ट ती जावे ता जो हिंदोस्तान दे सारी स्टेट दे उनाद के ओस आंबली दे श्पीकर नूँ इंविटेशन भी दिती जान दी या येक्षिंस भी हुँदियाने, फेडरल एक्षिंस भी हुँदियाने, असेंबली दे बिच आसी आप जान देया, जदो इत रेकोड़नाईज असेंबली पिछले सारे कौमन बेल्ट समिलन बिच जान दिया, एस वार पाकिस्दान दे घोस्ट कंट्री हुँदे ना ना ना, ओस असेंबली दे स्पीटर नो ना बलाया जाना कि तुसी ओस कलना सेमतों हर्पीत जी थैंक यू दुबिंदर जी अपर वेखिये थे दुबिंदर जी इंडिया दे पाकिस्तान दा छुरू तो ही जड़ी लडाई सी जम्मू कश्मीन नो लाके सी पाकिस्तान ने कदी जे एंड के नू अपना इंडिया दा इस्सा नहीं मननेया तो पाकिस्तान दे कॉंस्टिशन दे इनू इनू कितना इन्वाइट कर सकते हैं पाकिस्तान दी होस्टिंग दे बिच जा अट्सपीरियंस जा होना दे जड़े बाताबर नो देख्या जावे तस सिरफ दसन सलना तक एक क्रिकेट दा मैचता हो करवानी सर्दे कॉमन बेल्ट दा समयलन कितना ट्रालेंगे ता तुसी एस गलना भी सहमत हो के एस बेकार होस् पाकिस्तान दी गलती निये कंफरेंस है जिनने पाकिस्तान नू एक कॉन्फरेंस कॉल देती जह वेख्या जावाज जोन्दो नीव सुर्कियां चौन लगी सी मैं होंदो ही सोच दिया सी की वड़ बूट सेक्यूर्टी जो ऑन इन्दी आपने परलिमेंट दे स्पीकर जान प्लस इंडिया नी दुबंदर जी होल मैंनों लगवक 60 कॉल कंट्री जिना तो तो रिप्रेजेंटिव जाने है उना दी स्क्यूर्टी नू हाथ ते आंच रख दे हुए यह देना नहीं चाहिदा सी पर जोन्दो होन पाकिस्तान एस चीज नू होस्ट कर रहा आवा ते उन प्लस इंडिया नाल बी प्ले कर सकते ने परमिंदर सिंग तुस्सी इस गलना सहमत हो बिलकुल मैं इस गलना सहमत नहीं है किसे भी हाल दे वेच आव पॉलसी ड़ियां है गीया है वो बहुत चीज़ानों त्यान वेच रखके बनाईया गईया है और मैं एते हे गल एक जड़ी होई है गीया उस तो बाद लोका ने उते जड़ी असेम्बली ओधी चोन कीती है ते उसनों पाकिस्तान कितना दरकिनार कर सकता है और हमेशा तो जड़े बाकी देश है गया हो बड़े वदिया तरीके जनल उस चीजनों फॉलो अप कर दे आ रहे है और सिर्फ तु फॉलो जिटी तुषी अऔर एक आख आफिक वाहता रूर बने होया है तुसी ओ तोड़ना चाह रहे हो जी मेरा कोश्चन है तुसिंदों और कहरें जो की पाकिस्तान ने उनानों पॉलसी ब्रेक कीती है तुसी में नुदों यह दस ओगे केडी पॉलसी अंडर पाकिस्तान जे एंटकर सीयां एड़ स्पीकर नुन कविंदर गुपता ने जो किस्पीकर ने की पहला पर मिंदर जी ने दस्या की काफी साला तो काफी दहा क्या तो एजी ओधागी ने जुआ नहीं नहीं है मेरा कोशन नहीं है पाकिस्तान ने एक लौ यूज की ता ही थे और पाकिस्तान इस दूए गाउट की ता है ते अफ पाकिस्तान इस दूए थे प्र कांव दूए तो लौ धूटर घूर की ने डिन रस खालगी थे जब विग्रण इंस टो आड पी गूट बार्टान जाय थे पाकिस्तान जडिया हो यूज कर रहा है कि नहीं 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 पता पाकिस्तान केड़ा लौ यूज कर रहा हूँ तो नहीं तो नहीं को कि तुसी पढ़के एक गाल डिबेट करन जड़न जड़ा लौ ऑप्र कॉमन वेल्थ पर्लिमेंटरी कॉंफेर्ज ओच हों दा है कि जड़ा वी होस्ट कंट्री हूंदा अवा ओदा जड़ा है प्रेजिडंट हूंदा तो वो दे को पावर हुं दियों सारे डिसीजन ला सके और पाकिस्तान इग्साइटली नौँ-प को यह अप्सक्राइब कर रहें ने इन्हों करके ओंवाइट कर रहें नहीं नहीं लगदा हरपीत जी कि जिरे वना दे हैड ने कौमन बेल देस वारी होस्टिंग दे ने उनने थोड़ी बहुत कोई शमूलियत जान सला लही होगी तो मौडिफिकेशन कीती होगी नहीं नहीं कि तुसी पिक और चूज कर सकते हों फिर कल लुदा को एशियन डेमां दे बिच चरीन पारतनों नहीं बलाओगा पाकिस्तान नहीं बला मांगे उस्तों बाद ये ओस्टिंग कंट्री दे बिच अपने मुद्दे बनाके बैजांगे हरे असेंबली दी रिप्रेजेंटेश पाकिस्तान दी ना कमें करके एरूस दी मॉडिफिकेशन करके सार्ट समेलन दा पठावा जुके ने उस्तों बाद हुन कॉमन बैट नों भी ख्राब करना चाहों देने गालबात कर दें तुसी के वो पिक और चूज कर देने कालों कैनड़ा एक ऐसे कॉमन बैट कंट्री ज चाहिकली ओही लौवा पाकिस्तान दा जड़ा परलेमेंटरी हैड हुन्दा ओएस कॉमन वेल्थ परलेमेंटी कॉंसर्ज कशनश दा है रिपिजेशन कर रहा है अबस से कौन देने कॉमन बैट कर रहा है यह चाहिक पात्सूलूटी नोट आपसूलूटी नाट इंड इंड सार्क टेब में द्राऊ्ट बिच जीने यदि बडियां बिचने सब्सक्राइब करलेब। पाकिस्तान दी बहुत कोई जुरूरी नियागी एक कुछ कौमन बाल्च दे बिचोना सारे देशां नी कौमन देशां देशां दी सहमती नाल होना नहीं तर पाकिस्तान तर इंडिया दे इक भी प्रवेंशनों ना बलावे एक तर तुसी बेलको राइज हो दुमिंदर जी ज जमुर्भ शमेर दे स्पितर दार राइथ ओसमेलन दे बिचौना था चाना धर जाने एक थी पाकिस्तान थे लिंदे बिच्षा प्रोवें देशा टाइगी आफ जाम भाणना था यह वाली नियाएं सम्ध्ट पकिस्तान तर ऑन मान नहीं उनों.. अज्या नी बीना है नार् पाकिस्तानों कोंतरी बने पता कौन ने हम जी जड़े इंडियन डेलेगेशिट इंड्यूट इन जने स्पीकर पिछली वर उने बड़ पाई सी जदो बड़ पाइसे ज़ा पॉर्ट पाकिना थे हैड बनन दा उने इत भाई इत प्रड़ थिता सी ज़ा जे जनके स्पीकर दी इस वाले रिपर्जेंटेशन नहीं दिन दे तो उस वाले बोर्ट क्यों लई सी पर एही ते मैं तो नू कहना चौन दा तुसी आप पही पिलना सिक्योर्टी दा मुद्द उठाया जिदेना मैं तो अड़ना एगरी सी एच गल्ती दे मौन लागना इंडिया वाले दियना ने इंडिया दी प्रेजेंस दी किती जावे इंडिया जे अपना पैरों थे तरद वे ताम मेंनू एवी उमीदा के पाकिस्तान नू शैद कॉमन बैल्ट चो बार कगन दा मुद्दा भी बार ले आए जा सग्ड़ा पाकिस्तान ने जेन के दा मुद्दा चाहे गुरदास पु पाकिस्तान दी मैंनू एन इस समय जा रही है हरपीद जी तुसी किने इस दी सपोर्ट कर रहे हूं दुमेंदर जी देखो जे मैं के सिस्प्ट लें मंग तुसी मेनू किद्दा फोर्स कर देजो अचा मेरी मेरी कंट्रीस दे मेरे अपने लोग ने मैं उस लो नू फॉलो कर दा मैं मेरे लोग वेचे मेरे कॉंस्टुशन वेच मैं जे एन के नू ते इंडिया राहिस्सा नह करके दोगेशं को कुछ न्युन थे डिस्पीट लिए तुस्छीं अरिपीट जी इत मिट तुस्हीं का सुनों हिंदोस्तान नो थे डिस्पीट कश्मीर का ढई पाकिस्तान रहे गा कश्मीर अंधर Pakistan पाकिस्तान ने किसे लूरी प्रेजेंटेशन दिती हिए कोई फेडरल गवर्मेंट दे बिच वही बड़ी पोस्ते बिच वह सक्षमीर कोई बंदा जा उस परवेस्टेशन वही कमन वेल्ट सुभिलिंड दे बिच होनी है कि में प्रोर्ता कर सब्सक्राइब करने सी वाई दे नोट कुछन करने सी वाई वाई उनने इस लेटर तक निपेज या को पुछया तक निक तुसी किद्दा कर सकते जो हरपी जी सिर्फ उनादी जड़ी अबेलिटी जाओ नीट ही या कि तुसी ट्रब इस वाई तुसी वह पोस्ट कार किसे नो व्ल कर ली दे आने और पोस्ट कार जड़ा जड़ा जा रहे है मेल कर जा रहे है और भी चूरी कर लिया इनी कर्थूत पाकिस्तान कर रहा है इंद तो बड़ी हट्रत नहीं कर रहा हूँ तुसी एक्जांपल दिखता हूँ मैं तो इस गलत ही व्यागरी करता है पर एक गाल्डा जो रॉला पैच हुग है तो कॉमन वेल्ड परलेमेंटिक कॉन्फरेंस कमेटी है जड़ी हो क्यों ही पाकिस्तान गलत है तुसी यह भी कह रहे ह आडमान नियुद्ः इंटरनेशनąल लेवल थे औत्ते देखना परना एजा एक को ठोछ आपक शीतानो फिछ्यव निशा सकताना है तुसी पोकिस्ताना पुछ एंगेमेंटब्ली केंव करमेंटी जी इंडिया वलों और जे लोड पेंदी है गिया तो डैफिनेटली इंडिया पार्लिम्पेडरी मेन कमेटी है गिया उदेको जुरूर जाओगा और पुच्छूगा कि हांजी ए पाकिस्तान दे रविया क्यों है गया है ते इसनु क्यों किता जा रहे है ले वलों जदो की जमून कश्मीर दे वेचे एक डेमोग्रेकली एलेक्टेड गवर्मेंट है गी या और उस्तों बाद तुसी एक इंटरनेशनल जड़े लॉज बने हुए है या इंटरनेशनल एक कॉमन वेल्थ और्गनाइजिशन है गी या उन्हावत लोग पहला हर साल बुलाया ज जवाब देन दी कोशिश कीतिया पर मैं कुछ अडिशन करनी चाहूंगा कि कोई भी असोसीएशन हो वे जमें कॉमन वेल्थ असोसीएशन ना उना दे इक प्रिंसीपल्स हुंदेने उना दी असोसीएशन दे प्रोटोकोल्स हुंदेने एजे होस्ट कंट्री पहला तब प् कि एक्चुल प्रोब्लम किया एक्चुल प्रोब्लम असी सब तिन्य महमाना तो पुच्छन दी कोशिश करांगे हर प्रिंची थोतों शुरू करांगे के जे एन के नूँ जड़ी असंबली या ओस नो तुसी रेकोड़नाइस कर दे हो जा नहीं तेको जी अपा दोबंदर या कि असी जे एन के नूँ भी क्योंकि जे एन के शुरू तो ही डिस्प्यूटेड एरिया सी जिद्ना इंडिया नों ते कब्जा की ता कितने कि पाकिस्तान चौंदा है कि असी वी एक इंडिया नों पार्टिशन करवाई है ते एक गालते शायद अपा सारे मैं भी एग करता था कि पाकिस्तान विच टरूरिजम फाल फूल रहा वा ते पाकिस्तान शायद उत्छे नस पहुंते ने तो सब्सक्राइब कामजाब नी है गाए कि तरह पाकिस्तान गौवर्ण्मेंट अंड टेर्रिस्स ग्रूप जरे पाकिस्तान ने और किश्मीर नूं इंडिया पर एक पाकिस्तान उस जया पाकिस्तान के नूँ अपना इंडिया रहिस्सा नहीं मानदा जमो कश्मीरदा मुदा उनीस सदालीतों ही उठ्या है जिदो पिशली पाकिस्तान ने होस्ट कीता सी तोसब ऐस बेले जमो कश्मीर दे स्पीकर नूँ क्यों बलाया सी दबंदर जी गुट कोश है नहीं तो अटा तुसी जनों पिसली बरी उना ने होस्ट कीता सी उनाने जे जे एंड के दे स्पीकर नो तो डिस्पूट नहीं सी बेलकुल है गासी पर जो हूं करण सिचुवेशन वेखी है ते पाकिस्तान दे इंडिया दे महौल बहुत गरम ने तो किते जे एंड के दी जेडी गाले आ बार बार हों दी या आपना कहिए कि जंदो अपन दिलिच भी इड टाइम ते पाकिस्तान दे हाई कमिशनर ने जे एंड के सेपरिश लीडर नो इनवाइट कीता सी तो किते जे एंड के दा मुद्दा उचल रहा वहां पिछले दो- बिचले अतवद्दी सुपने लंदे ने कि कश्मीर इक डिस्प्यूटड लेंड आ एसलिए उसी उसने स्पीकर नो भी और रेकुनाइज नहीं कर सकते कि कश्मीर बिचले जाँ पाकिस्तान बढ़े अतवद्दियां को यह हट हैगा कि पाकिस्तान दे किसे भी सुबे नो अन्रेकुर्णाइज कर देन जी कर लें दो हर्पी जी मिन्हों अपने कल रेकार लें अधिकार आप यह अगर जो भी है का यह जे उते फौजदा राज चलदा पर आया यह फौजदा अधिकार है गया ते तामी आम जड़ा लोग है पाकिस्तान दा इंटर्नल मामला आया दविंदर जी नवाज शरीफ ने फाज दे उल्ट बोल के डुबई जा इंग लेंड दे बच जाके शरंता लेनी नी जिड़ा कुछ जी मुशरफ साब भी कर चुके ने उस तो पहला पुट्टो साब ना भी हो चुकिया मेरा कहन दा मतलब वे है कि कश्मीर दा डिस्प्यूट तक काफी पुराणा पाकिस्तान दा स्टैंट कदे भी चेंज नी होया काट मी कॉंफरेंस हो रही है पहला भी होस्ट रिता पाकिस्तान ने उस मेरे जम्हू कश्मीर देस्पीकर नो बलाया गया सी आप दर्मास सत्कार दिता गया सी पर एस बारी हर्पीर जी कहने ने के हालत बदल चुक्ते ने ओस मेले हालत थोड़े जे ठीट सी पर एस बारी हालत ख्रावने कि इसे मुद्दे ने उनसार ओ जम्मू कश्मीर देश पीकर नो इन्विटेशन नहीं देनी चाही दी सी हर्या जी जी मैंनू लगते है तविंदे ची की जो हर्पी जी गाल कर रहे हन की क्योंकि सुले हालात पाकिस्तान ते इंडिया विच जम्मू और कश्मीर नो लेके काफी जादा गंबीर हुंदे जारे हन तना काफी जादा वद गया है इस गाल तो में अगरी कर दी हन डेफिनिटली पिछले कुछ साला दुरान वाके ही तना बहुत जादा वद गया है जो थे सी सेपरेटिस लीडर्स दी गाल करी है इस इस गाल वरे भी पहला गाल बात कीती सी कि सेपरेट लीडर्स जड़े जम्मू कश्मीर चे बैठे हन वी इंडिया चे रहन दे होई रेकिनाईस नी कर दे ते पाकिस्तान नू केसे ना केसे हद तक सपोर्ट कर दे हन ते उनना ने पाकिस्तान दी रिटालियेशन कर दे होई भी अपना स्टैन लेया पर जम्मू एन कश्मीर नू अपना टूल बनाया ते एगल भी सही है कि जम्मू एन कश्मीर उननीस सो संताली चो जरा जम्मू एन कश्मीर दा मुद्धा है वो सौल नहीं हो पाया है United Nations Assembly चैसी गल बात करिये कि उत्थे वीक Petition दायर किती गई है कि जम्मू एन कश्मीर दा जरा मुद्धा है उसनों सुल जाया जा सके पर अजे तक UN देवी जड़े हाथ ने ओखड़े होए हैं उना वल्लों भी एत्ये कोई Resolution नहीं दिता गया गल सवाल ये उड़ता है कि क्योंकि हालाद इनने तनाव पूरन हो चुके हैं ता इस जे दोनों कंट्रीज एक दूजे जड़े इंटरनाशनल प्लाटफॉर्म्स ने एक जड़ा गठ जोड़ बनन दी कोशिश होंती है उसनों डिस्रॉप्ट क्यों कर रहे हैं तो आनू नहीं लग दा कि एंटिया फोर्स इस एक्स्टरनल फोर्स इस ओरड़ी जड़ियां है गया हो मजूद हैं जे वे तुसी टर्रिजम दिगाल कर लो या आइसिस दिगाल कर लो जी ही आफ फोर्सेज ओरेडी इंडिया आते पाकिस्तान विच इंफ्लून्स करने कोशिश कर रही हैं पाकिस्तान नो तो तक्रीबन तबाई कर दता एक्सटर्नल फोर्सेज ने सरकार अपने देश नो संभालनी पारी है तो जित्वे दूजी कट्रीज वनो नो थोड़ा जे गठ जोड बना दी जडीक सहूलेट मिल दीया उसनो भी ठोकर मारे हैं जंचमीन कश्मीन तो तो पिक नहीं होना इंडिया नाल उननो कोई भी गुसा होए इंडिया नाल जंचमीन कशमीन पाकिस्तान इंटर्नेशनल लेवल ते अता कर रहे हैं कि यो अपना एक जड़ी स्टेटमेंट है किसे तरह दी स्टेटमेंट जड़ी है ओ देना चांदेहन मेरा ये मनना है कि जम्हु इनकश्मीर पावे तनाव पूरन जगा हुए पावे वन लेके काफी तनाव खड़ा हुए पाकिस्तान इसनो लेके डारेक्ट इंडियाण नुर डील करना चाईदा सी ना कि किसे थर्ड पर्टी इन प्लाटफ़ॉम बनाके इस ते italiate करना चा जावे पर जे गल मोदी साब दी जर् So Familichуш शरीफ भी जा पाकस्तानली फाउच ती जाएंड़ पॉजदी पर किते जावे ए गल किते हैं आपकित लिह रा के इन्दोबित ज्ञ शुनर 2 की यह घं दू począt wrapsभि हा바 जिदो हिंदोस्तान दे बारे जेट कदे सुफने दे बिच भी सोच लमा के निरिंदर मोती जाके ओन बाला प्रदान मंत्री जेन के बाला हो हिस्सा पाकिस्तान दी एस ड्रम में वाजी करके पाकिस्तान नू देद हुगा I don't believe it I think it will be a political suicide for any political leader सो एस मुद्धियां ते आपस बिच गल्बाद दे ड्रमा जिन्ना मर्जी करलें तीजी तेरदीश मूलियत दी गल करलें I think दोने कंट्री एने सीरियस नहीं है गे दोने कंट्रीयां दे प्लिटिकल लीडर अपने अपने प्लिटिकल राजनीतिक फैद्यान लई जम्मू कश् समीर दे मुद्धे नू अगे लेकियां देने पर गल्बात ओसे टॉपिक ते शुरू करनी चोना कि पिछले कुछ समय पहला हिंदोस्तान दे पाकिस्तान दे दोने क्रिकट कंट्रोल बोर्ड्स ने डिसाइड किता सी कि जड़ी क्रिकट गेमा दोना देशां बिच काफी प प्लेयर नू रेकोड़नाइज तरन दे जा नहीं तब इंदर सी काफी गोड़ कोशन है असे तो अटा जे ओन आपा इंडिया दी टीम कोई प्लेयर जानदा आवा तो मेरे ख्याल नहीं कि पाकिस्तान अंडर एनिवे जायो जैन के तो हुए प्लेयर चाहिए मर्जी पाकिस्तान नों ही इंडिया होना पाऊगा सेम रीजन सेक्योर्टी रीजन तब फिर सानू भी कोई रिजर्वेशन रख देनी चाही दिया के जे बलोचस्तान बरगे प्रवेंस ते बिचों जा जितना पूरत महौला ओना कंट्री देख उनने सूबयां देख लारिया नू साइसिक इंडिया दे बच नहीं आओन से मांगे जे तुसी मेरी गल मननों ते ते बेलकोल इंडिया नों भी जे नों भी डिस्प्यूटेद लैंड है की जितना जाद कशमीर दी गल कर दें या जे उत तो पाकिस्तान दी टीम कोई प्लेर होना है इंडिया नों भी पाकिस्ता ने जो गाल की ती कुष्मीर दा मुद्दा नहीं रख्या पर पाकिस्तान हमेशा कुष्मीर दा मुद्दा पहला राख दावा जो इंडिया ना गाल कर नहीं हों दिया बेसिकली इंटेंशन की असी ए मुद्दा नहीं सॉल्व हों देना बाकी रीजन जो मर्जी हों पर में हथ्यार बेख दे हों पर में जिद्धा मर्जी पैसे बंद दे हों कितना किते दो में कंट्री दे पॉलिटिशन दा अपना फैदा है गावा जदो गल्बात कीती जावे इट ड्रम में बाजीता शुरू होई या कि कॉमन बैल्थ वर्डी इट एजही स्टेज दे बिच पाकिस्तान ने इसनों इंटरनेशनल इश्यू बना होन दी कोशिश दी ती या ते इंडिया ने भी इस दा प्रोटेस्टर के अपने आपनों इ समय दा पूरा सेनेरियो देखिए पिछलिया को समय पहला कटनावा होई आया ओदी विच एक चीज जडिया सानों बहुत साफ साफ देख दी पई या ओगी या पाकिस्तान दी डेस्पिरेशन कि ओ कंश्मीर दा जड़ा मुदा है गाया उसनों इंटरनेशनल लेवल दे उत इते सिर्फ ते सिर्फ पाकिस्तान दी डेस्पिरेशन शो हो रही है क्यों हर बहाना हर हो मुदा अचा रहा है जिद आलकी इस मुद्दे नों इंटरनेशनल लेवल दे उते उच्छा ले आ जावे So end of the day जड़ा फैदा है गाया या नुकसान है गाया वो केड़ी कंट्री नों होंदा है एसी सारे जानदे पर यह नुकसान जड़ा हो रहा है वो पाकिस्तान नों ही हो रहा है और एक जड़ी bilateral ties है गया है हिंदोस्तान दे पाकिस्तान ही है वो बहुत ही ऐसा में जो कि सानु शांती देनार बैठ के ही एस गल्दा कैसे दिया फैंसला है वो करना पहना है ते उद्धा ही फैंसला होना है ना आज तक इनने साल पर मैं सिर्फ यही पुछ रहा है भी एस ड्राम में लई हिंदोस्तान जा पाकिस्तान जुम्मेवारा हर निया जी दिवेंदर जी मैंनू लगदा है कि इस पूरे सेनारियो नू जेवे परमिंदर जी ने क्या सानु बड़े गौर नाल देखना पहना है नू लगदा है कि इंडिया वलनो जेड़ा हाल इचे शांती भी पार देबचले डैसी हां जी परमिंदर सेंजी ता शांती दीखोच दे करिये ठीक है इसनो तो पाकिस्तान जो कि है मैंनू लागदा है कि बिना गाल तो ही एनू एक मुद्दा बना रहे है जिवें मैं पहला भी एगल कहीं कि किसे थर्ड प्लाटफॉर्म नो यूज करके तुसी सिच्वेशन एक्स्वाइट करके तुसी जम्मू कश्मीर नू हा प्राबलम पाकिस्तान नो होर भी बहुत सारी हैं कि क्यों जवें हुने हाल ही चे जड़ा मुहम्मद नावेद करके जड़ा एक यंग टर्रिस्ट आया इंडिया ने फड़या है इंडिया लगा रहा है कि हो पाकिस्तान तो है पाकिस्तान कह रहा है कि हो तो नहीं है सो आप पॉरी पाकिसान नहीं मनांगी पर हाँ एना दोना कंट्री से आपस जिड़े इंटर्नल कॉंफिक्स ने हूं देखन हुए मिल रहा है कि ओ इंटर्नाशनल लेवल ते भी काफी जाधा हाइलाइट हो रहे हैं ते इंपक्त हो रहे हैं हर्पीर जी ने मैं मैं आपकायाट रहे हुए रहा हूं проц कि मेने ख्याल तो शाय तो नो पता ही हो ना कि कॉर्मन वेल्थ पर्लिमेंटी कॉंफरेंस है और इंडिया चे गलबाद चल रही है 30 लेजिस्लेटर्स वालों कि ओ C.P.A. नो लिखन जा रहे हैं कि या ते जिड़ी कॉंफरेंस है या ते जिड़ा ए मुद्दा है जे इनके व बाद उननने फैसा लेया है ते बाकी कंट्री ने चे कोई अब्जेक्शन नहीं दिती ते ओ अपनी शुमूलियत कर रहे हैं पर देखन वाली गल ए होवेगी कि ये इंडिया बॉयकॉट कर दा है ता बाकी कंट्री की कहन दे हैं ये दूजी कंट्री की कहन दे हैं तक की C.P ये वालोंजीरी की एसोसियेशन है कॉमन्वेल्थ वली उनना को लोगो होस्ट कंट्री चेंज कीती जान दी है कि नहीं क्योंकि ऑव्वेसली पाकिस्तान विच होस्टिंग नों के पहला ही सिक्योर्टी दे काफी कंसर्न सिगे उन ए जड़ा मुदा खड़ा हो गया है उस प्रमिंदर जी चेंज कीता ने अपनी राज़डी जिताई या कि पार्टिस्तान ने एजे होस्ट नेशन हों दे बाप चूद प्रोटोटोल ते प्रिंसीपल्स दी वालेशन कीती है इस दोरान होस्ट कंट्री दिनूं बदल दिता जावे जे होस्ट कंट्री बदल दिता जानदा तब पाकिस्तान देली एट शरमनाट स्थिती नहीं बन जाओगी तब दितरी जे बदल दिता जानदा ता बन जोगी पर जी तक वेखिए पाकिस्तान नो ऐस मामले होते कोई कोई कंसर्ण ही नहीं रेज की ता जितना की प्रमिंदर जी और ने जी कह रहे ने कि पॉसिबल जा काम है ओनली तिंग सीपी एंड कें डू की जे ओ सीपी एदा कोई लौ हैगा वा ओद पाकिस्तान नो फोर्स करें कि तुछ जेन के नूँ आप पाकिस्तान को राइट या ओ तेम आंदे ने से डिस्पूटे लेंड आशी नहीं वाइट करना तो उसी जोमर ज चाहूंदा हिंदोस्तान दे अधर प्रविंसस ते जडे लोट सबादे स्पीटर ने उनने क्या कि जे उनानु नो नी बलॉंदे साथे देश्टा हिसा ने साथे उत्ते सविदान पूरा लागूवा सविदान दे नाली चोना हुंदिया ने ओसे तरही स्पीटर दी चोन प्रविजट एंड बीए पार्ड अफ्ट जडी कॉमन मेल्थ समेले ने दी पडले करदां के जम्मो कश्मीर दा मुदा दोहां देश्यां दे राजनीता ने जमें मैं पहला किया सी इक अपना अपने जडी शर्मी दिया दों दिया ओसनों बचान दे लई अगे रख्या हु इंडोस्तान दी सरकार नो दिता जे एंके दा इशू उठाया मेरा कैन ना मतलबा जेडे भी पॉलिटिशन जे कहने ने कि कॉमन बल्थ दे बिच स्थापती होनी चाहिए दिया कॉमन बेल्थ दे बिच अदा इशू होना चाहिए जे उना नो लगदा के जे एंके दा पॉलिटिक्स नो लेके इंटरनेशनल लेबल स्टेज ते जाए जाए सर्दा आइडों थिंग के इस पॉसीबल दरीजन इस जदों सी इन्ने दूर बैठे परवासी पंजाबी जाब परवासी हिंदोस्तान नी देख देयां सी एनन जा बड़े न्यूस चैनल दी जे न्यूस देखी जावे एतन जरूरा सकता के अतबदी हमले बिच इन्ने व्यक्ति होते मारे गये पर कश्मीर मसले बारे कोई भी डाल नी करदा तो नो लगदा परमिंदर सिंग जी के फ्यूचर देविच कश्मीर मसला पार्टिस्तान दियां इना हर्क्रतां टरके इंटरनेशनल इशू बन सकता जा नहीं देविंदर जी अज तक मेरे साधने नल हर देश वलों सिर्फ एही सला पाकिस्तान नो वी ते हिंदोस्तान वी ती गया कि तो आनू आपस देविच ही जड़ा मामला जड़ा सॉल्ब करना पेणा तो मिन्नों नहीं लगदा कि इंटरनेशनल इशू किसे वी तरीके ना बन सकता है क्योंकि मेजॉल्टी जड़े देश ने ओए हर्क्रतान किनी वरी क्या चुक्किया ओल किनी वरी शेंट रपीट भी करते रहें रहें हों कि हांची एह तो अटा आपस भट्पी जी की ओऊ धरड़ी हों कि हांदी पाकस्तԱ स्टान को कि पाकस्ता भीगाता कि अंटरों कि यह तौनों कर रहें हों तूर शेर पार्टी ने करें और थी तो ओवर उनाइट ने चिन उपर केड़ी ति ओनों लैगिडारों कर सकी तूल कि इंशू कि इस तुसित है करें जी नो उन तुसी युनाइटे नेशन ते इशू क्यों ने उठाए गया हुना ए ते तो अनुवी पता है तो लोग का नुवी पता है मैं कहारी कि दुसी कि थीजी पार्टी क्यों साउ्ड कर सक गहां कि इंडिया ची कुछ कर सकते हैं आइसे सब्लोजे जे एंके दी वॉल्मरेबिल्टी लिए कभजा कर ले अगे ना फिर तो कोई कुछ भी निहीं कर सकता फिर ते ना पाकिस्तान ना इंडिया ना खुद दा जैने फिर तो आइसे सब्सक्राइब सिगा हर नियां जी तेखो थो सथा कारा सथे कार्दे बेचैसी राम ना रह रहे हां कोई देश गुंडांगर्धी न सब्सक्राइब न यहीं कर्णा चाहां जांदा ज newborn पाकिस्तान ने आउट राइट डिनाई भी ठीता हुया उस्दा बजा यह ही यार के हिंदोस्तान केंदा जे गालबाद करनी ही या पहला अप्तबाद दी खतम करो जेसा नुद दब के मारने ने असी आप दे कर्च सुखी बैठे हैं असी युनाइटे नेशन को लेकर हो जाईए असी समर्था के ए अतबाद दा मकाबला कर सब्याँ उननी सो कतर दे बिच करारा जवाब दिता सी पाकिस्तान दी कोई समर्था नहीं के साधे बराबर साधे ना जंगलर दी असी सुपर पावर बनना चोने हैं एकनामिक पावर ब युनाइटे नेशन तक लेके जावे युनाइटे नेशन ते लिजाके जे ओसनों एक बैलस अप्रोच बनाओनी पहनियां ता पहला आतवादी जड़े पार्टिस्तान तो हिंदोस्तान होंदे ने उन्हां रखातमा जरूरी है हर पर जी तुसी ये गलना सेमत हो जाने नह पहला इंडिया दरपरदार मंती नेंद्र मोदी जोनों नवाज श्रीफ नों मिले सी उन्हान ने शांती दी उत्ते गल क्यों की ती ओस टाइम ते कि इंडिया च्रोला पाता सी कि यसी पाकिस्तान ना शांती सवाब स्थापित कर लांगे उन्दों बेसीकली ओ टॉक होनी चाहिए थी कितने किते दे इंडिया पर स्टैंड भी गलते बिल्कुल दोने पॉलिटिशिंस आपनी पॉलिटिट्स जदो हिंदोस्तान चापाटिस्तान चूंदे ने ओधों भी कर देने जदो बार जाते मुलत रादधा टाइम ओंदा ओवी उन्दा तो नो जाद होगा लटवी दे वाइस सेंपल मंडे सी डेटे ओसनु छबी एलेवन चबी डियारा दे बिच मलाये जान ते पाकिस्तान ने ओना दे वाइस सेंपल देन तो भी मना कर देती दुझ्जे पास से जिनने भी अत्वाद दी होंदे ने जे पिछे जे कोई पड़या गया और उड़ी साब नू पता लग लगदा के मुसल्मान बोट्बैंट लेना पेंदा तो अक्रॉडिगली ओधे ब्यान दे देन देने जिदो लगदा के हिंदू जुगण भाश्तम हो रह तो और ब्यान देन धेन देने तारम दी राजनिती हिंदोस्तान दे बाइच पाटिस्ता ते हिंदोस्तान लिए दोना लिए इक शर्म नाक्स्तिती बन जान दिया पार्टस्तान दा रवय या कॉमन बेल्थ जड़ी जड़ी होस्ट कंट्री दिया हजी तक आया तक आयोप देज़ वरट चेंज देर स्ट्रेटेजी उना नुचाहिदा कि जिन्ने भी सब्दान देनाल स्पीकर बने होई ने जिड़े सब्दान देनाल उत्यासर देया उनानों पर्मिशं देढ़े प्रॉपर इन्वीटेशन देढ़े जिन्हें दें तह हिंदोस्तान भी जड़ी बाल दीच अट पांग दी गल तरदें उनु बदाओं दी गल करंगे के एस नूँ होड बदाया जावे पार्टिस्तान नूँ होड शर्म सार टीता जावे के पार्टिस्तान ऐसे होस्ट कंट्री इट ट्रिकट दा मैच दा होस्ट नहीं कर सब्सक्राइब डब ड़ा